और आप सभी को ये मालूम ही है कि जब आपकी पत्नी चार सौ अट्ठानवे ए आईपीसी के साथ आपको परेशान करने की नीयत से शुरुआत करती है तो उसकी झूठ का, उसके केसों की बौछार का, उसके पैकेज का कहीं पर भी अंत नहीं होता। आज मुझसे एक बहुत ही हैरानी वाला सवाल पूछा मेरे एक क्लाइंट ने। उन्होंने पूछा कि क्या एक हिंदू लड़का दो शादियां कर सकता है? जी हाँ, आप सभी ने बिल्कुल ठीक समझा। जब आपका केस कोर्ट में पेंडिंग होता है और आप मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, त्रस्त होते हैं, तो उस समय पर आपके मन में भी ये विचार उत्पन्न होता है कि क्या आप दूसरी शादी कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में इन्हीं सब छोटी-छोटी बातों पर आपके साथ चर्चा करूंगी। मैं एडवोकेट mohini mona आप सभी का पुनः स्वागत करती हूं और आप सभी देख रहे हैं आप सभी का पसंदीदा चैनल mohini Mona Advocate। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक Subscribe ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी Subscribe कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अब देखिए, आपकी पत्नी ने आपके ऊपर और आपके परिवार के अन्य सभी सदस्यों को लपेट लिया है। चार सौ अट्ठानवे ए, एक सौ पच्चीस CrPC, डीवी एक्ट इत्यादि के केस में। और आप सभी को मालूम ही है कि जब आपकी पत्नी चार सौ अट्ठानवे ए आईपीसी के साथ आपको परेशान करने की नीयत से शुरुआत करती है तो उसकी झूठ का, उसके केसों की बौछार का, उसके पैकेज का कहीं पर भी अंत नहीं होता। वो ये इंतज़ार करती है कि अगर आपको एक केस में थोड़ा सा उन्होंने परेशान कर दिया है तो अब किस तरह से वो आपको परेशान करे। अभी तक आप एक केस से उभरे भी नहीं होते हैं कि आपके पास दूसरे केस का सम्मन पहुंच जाता है। दूसरे केस को अभी आपने नॉर्मल समझना ही शुरू किया था कि तीसरे केस का सम्मन शुरू हो जाता है और आप देखते हैं थोड़े दिनों में कि आपकी पूरी ज़िंदगी सिर्फ और सिर्फ कोर्ट के गली कूचों में, गलियारों में ख़त्म होने लगती है और यहाँ पर आपको परेशानी होने लगती है क्योंकि अब आपके पास आसपास दोस्त भी नहीं हैं, क्योंकि आप अपने जीवन में चल रही बहुत सारी परेशानियों के बारे में अपने दोस्तों के साथ बात भी नहीं करना चाहते, आप बहुत सारी बातों को साझा नहीं करना चाहते, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगता है कि अगर आपके बारे में सच्चाई आपके दोस्त को पता चल गई तो कहीं वो आपसे दूर ना हो जाए। लेकिन असल में होता उल्टा है कि आप अपने दोस्त से स्वयं ही दूरी बनाने लग जाते हैं, क्योंकि आपको अपने परिवार में हो रही परेशानियों को छुपाने का एक भय जो सताता रहता है। खैर, आखिरकार आप बहुत सारे वीडियोस देखते हैं, आपको आसपास के लोग जब आपके परिवार के सदस्य, आपके सिबलिंग्स आपको कहा करते हैं, आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोर्ट में जो केस चल रहा है चलते रहने दीजिए, आप दूसरी शादी कर लीजिए। यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा परेशानी होती है क्योंकि आपका धर्म हिंदू धर्म है और हिंदू धर्म में क्या दूसरी शादी की जा सकती है, तो इसका जवाब मैं दूंगी हाँ, की जा सकती है। अब हो गए ना आप परेशान कि हिंदू धर्म में दूसरी शादी कैसे होगी, क्योंकि Hindu Marriage Act 1955 ये बिल्कुल क्लियरली कहता है कि हिंदू एक ही शादी कर सकता है। तो यहाँ पर मैंने आपको ऐसा क्यों कहा वो मैं आपको बताना चाहूँगी। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 ये कहता है कि जब आपकी किसी एक व्यक्ति से शादी होती है, मान लेते हैं कि आप पति हैं और आपकी एक शादी हुई है और आपकी पत्नी और आपका विवाद चल रहा है कोर्ट में, तो अब आप हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अनुसार शादी कर पाएंगे जब आपका और आपकी पत्नी का कानूनन तलाक हो जाए कोर्ट से, डिवोर्स डिक्री आपके हाथ में आ जाए, वो डिवोर्स डिक्री को दूसरा पक्ष यानी कि आपकी पत्नी किसी भी कोर्ट में चैलेंज ना कर पाए, वो सारा समय सीमा भी आपकी खत्म हो चुकी है, तो यहाँ आप दूसरी शादी कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आपका केस तलाक का या किसी और चीज़ का कोर्ट में चल रहा है या नहीं चल रहा है, तो कोर्ट में केस के चलते हुए या आपका कोर्ट में केस चल भी नहीं रहा है, आपका सामान्य जीवन व्यतीत हो रहा है और आपकी पत्नी की अकाल मृत्यु हो जाती है किसी भी वजह से, तो हाँ, आप दूसरी शादी अवश्य कर सकते हैं। मुझे <laughs> पूरा विश्वास है कि आपको आज की इस वीडियो के माध्यम से एक बात भली भांति पता चल गई होगी कि आप हिंदू भी दूसरी शादी कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ तभी जब या तो आपकी पत्नी की अकाल मृत्यु हो चुकी हो या आपका और आपकी पत्नी के बीच में कोर्ट में कानूनन तलाक हो चुका हो, आपके पास डिवोर्स डिक्री आ चुकी हो और उस डिवोर्स डिक्री के अगेंस्ट आपकी पत्नी का अपील करने का समय भी खत्म हो चुका हो, तो हाँ, आप दूसरी शादी अवश्य कर सकते हैं। और हाँ, एक बात और आपने ध्यान रखनी है कि अगर आपका केस कोर्ट में चल रहा है, पेंडिंग है और आप इस चक्कर में हो कि आप दूसरी शादी कर लेंगे, तो आपको यहाँ पर रुकना होगा, क्योंकि हिंदू विवाह अधिनियम के अनुसार आपका पहली शादी के चलते या आपकी पत्नी के जीवित रहते दूसरी शादी कानूनन मान्यता प्राप्त नहीं होती। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.